हेलो दोस्तों, आज का हमारा फर्स्ट वर्ड है छीलना। छीलना को इंग्लिश में कहेंगे पील। पील। नेक्स्ट वर्ड सेकना। जैसे रोटी वगैरह का सेकना, तो सेकना को इंग्लिश में कहेंगे बेक। बेक। नेक्स्ट वर्ड है बेलना। जैसे रोटी वगैरह का बेलना, तो बेलना को इंग्लिश में कहेंगे रोल आउट। रोल आउट। गूंथना या मांडना। जैसे कि हम आटा गूंथते हैं या फिर हम बेसन गूंथते हैं, तो गूंथना को इंग्लिश में कहेंगे नीड। नीड। नेक्स्ट वर्ड पलटना। जैसे कि हम अंडा पलटते हैं या रोटी पलटते हैं, तो पलटना को इंग्लिश में कहेंगे फ्लिप। फ्लिप। नेक्स्ट वर्ड है उड़ेलना या डालना। जैसे हम कप में चाय डालते हैं तो उसे कहेंगे पुअर। पुअर। नेक्स्ट वर्ड है मिलाना। जैसे हम कोई चीज़ मिलाते हैं तो मिलाना को इंग्लिश में कहेंगे मिक्स। मिक्स। नेक्स्ट वर्ड पीसना। जैसे हम चक्की में आटा पीसते हैं तो उसे कहेंगे ग्राइंड। ग्राइंड। नेक्स्ट वर्ड घोलना या घुलना। जैसे पानी में टैबलेट घुलती है तो घुलना को इंग्लिश में कहेंगे डिजॉल्व। डिजॉल्व। नेक्स्ट वर्ड छिड़कना। जैसे हम सालन में नमक छिड़कते हैं तो छिड़कना को इंग्लिश में कहेंगे स्प्रिंकल। स्प्रिंकल। नेक्स्ट वर्ड पिघलना या पिघलाना। जैसे बर्फ पिघलता है तो उसे इंग्लिश में कहेंगे मेल्ट। मेल्ट। नेक्स्ट वर्ड चलाना। जैसे देग में हम लोग चम्मच चलाते हैं तो चलाना को इंग्लिश में कहेंगे stir. Stir. Next next word निचोड़ना। जैसे नींबू वगैरह का निचोड़ना, तो निचोड़ना को इंग्लिश में कहेंगे स्क्वीज। स्क्वीज। नेक्स्ट वर्ड छानना। जैसे हम छन्नी से आटा छानते हैं तो छानना को इंग्लिश में कहेंगे सिफ्ट। सिफ्ट। नेक्स्ट वर्ड काटना। जैसे सब्जी वगैरह का काटना तो उसे इंग्लिश में कहेंगे चोप। चोप। नेक्स्ट वर्ड घीसना। जैसे गाजर वगैरह का घीसना तो घीसना को इंग्लिश में कहेंगे ग्रेट। ग्रेट। नेक्स्ट वर्ड नापना। जैसे बच्चों का वजन वगैरह नापना तो उसे इंग्लिश में कहेंगे वेट। वेट। नेक्स्ट वर्ड।
तलना, जैसे ऑमलेट वगैरह का तलना, तो उसे इंग्लिश में कहेंगे फ्राई, फ्राई। नेक्स्ट वर्ड भूनना, जैसे चिकन वगैरह का भूनना, उसे इंग्लिश में कहेंगे रोस्ट, रोस्ट। नेक्स्ट वर्ड मथना, जैसे छाछ वगैरह का मथना, तो उसे इंग्लिश में कहेंगे चूर्ण, चूर्ण। नेक्स्ट वर्ड जमाना, जैसे दही वगैरह का जमाना, तो जमाना को इंग्लिश में कहेंगे सेट, सेट। नेक्स्ट वर्ड उबालना, जैसे पानी वगैरह का उबालना, तो उबालना को इंग्लिश में कहेंगे बॉईल, बॉईल। नेक्स्ट वर्ड उफनना, जैसे दूध का वगैरह का उफनना, तो उफनना को इंग्लिश में कहेंगे boil over, boil over. Next word मसलना, जैसे आलू वगैरह का मसलना, तो मसलना को इंग्लिश में कहेंगे मैश, मैश। नेक्स्ट वर्ड डुबोना, जैसे पकौड़ों का सॉस में डुबोना या फिर समोसे का सॉस में डुबोना, तो डुबोना को इंग्लिश में कहेंगे डीप, डीप। नेक्स्ट वर्ड बीनना, फूलों वगैरह का बीनना, तो बीनना को इंग्लिश में कहेंगे पीक, पीक। नेक्स्ट वर्ड भिगोना, जैसे पानी में पैर भिगो कर रखना, तो भिगोना को इंग्लिश में कहेंगे सोक, सोक। नेक्स्ट वर्ड लगाना, जैसे ब्रेड पर सॉस का लगाना, तो लगाना को इंग्लिश में कहेंगे स्प्रेड, स्प्रेड। नेक्स्ट वर्ड ढकना, जैसे मास्क से चेहरे का ढकना, तो ढकना को इंग्लिश में कहेंगे कवर, कवर। नेक्स्ट वर्ड सजाना, जैसे गाड़ी का सजाना, तो सजाना को इंग्लिश में कहेंगे ग्रैनिश, ग्रैनिश।